हेलो फ्रेंज बेलकम आप सभी कार्ट इन होम यूटू चैनल में आज यह आपका एक इसमा कलास है जिसमें मैं बताने वाली हूँ कि छोटा बेबी ये लड़का ये लड़की हो तो बटम बाला बंडी कतिंग कैसे करें पेपर सें आपको बताएंगे अगर इससे पहले आप 20 क्लास तक नहीं देखे हैं तो वह भी आप देख लिजिए तभी अच्छे से समझ पाएंगे अगर आपको बिल्कुल कुछ बिल्कुल कुछ भी नहीं आ रहा होगा फिर भी आप अच्छे से सीख जाएंगे घर पर बैठे बैठे तो चलिए पेपर से कटिंग करके आपको बताते हैं अगर इस चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए अगर इस जैसे यह पर रहा है तो आपको बता रहे हैं इससे कटिंग करके बताएंगे आप बिल्कुल ही असां परीटे से शीख जाएंगे अगे इस जयसे जैसे हमने ड़गर भूल किया है इस तरह आप पोल्ड कर लिजिए और इसके पाद ऐसे फोल्ड कीजिए अगर आप सीख लिए आप कपड़ा वाला पनाना चाह रहे हैं तो आप नाप लगा लिजिए बच्चे का तभी आप कटिंग की जेगा कपड़ा वाला है जैसे हम ने पेपर लिया अव्य है इसमें नप लगाना यह कपड़ा नहीं है कपड़ा उता है क्यों नहीं करती में लगा सबसे पहले देखिंग क्यों लंबा Canton यह लेना है unto अब जितना लंबाई रखना चाहते हैं इसमें 13 इंच है अब इसके बाद आपको चोड़ाई ले लेने हैं इसके चोड़ाई हम 6 इंच लेंगे प्रेण और वैसे आपको नीचे बाई में भी ले लेना है और आपको इसके बाद जितना आपको मार्जन रखनी है तो मार्जन लेजिए आप जैसे एक इंच तो मार्जन ले लेंगे आप कपड़े के हिसाप से भी रख सकते हैं ज्यादा ये कम भी इसके बाद फिर लाइन ले लेना ये देखें अब इसके बाद आपको ले लेने हैं सोल्डर सोल्डर हम चार इंच लेंगे लेडिया दो इंच गला लेंगे इसके बाद गले की लंबाई लेना है फ्रेंड्स तो तीन इंच बहुत है बच्चे के हैं बच्चे का है छोटा सा बेबी का और आर्म होल आर्म होल अडाए इंच ले लते हैं इसके बाद गलाए लगाना है अब इतना निसान लगा लिया है अमने निसान लग गया है फ्रेंड्स अब इसे कटिंग करना है यह बहुत ही एजी है फ्रेंड्स इसमें कोई दिक्कत या प्रोब्लम समझते नहीं है अब बिल्कुल असानी से घर पर बैठे बैठे सीख सकते हैं और प्रेंड्स हम भी घर पे ही बैठे बैठे इसी लिए आपको नाहीं खर्च करने की जरूरत है और नाहीं कहीं जाने की जरूरत है अब बिल्कुल असानी से सीख सकते हैं घर पर ही करेंड्स यह देखिए जैसे यह कटिम हो गया है आपको जैसे की आपको थोड़ा सगला और बढ़ाना है जैसे तब बढ़ा सकते हैं आगे वाला भाग है फ्रेंड्स हलका साहम थोड़ा और बढ़ा लेंगे तो देखो करेंड्स जैसे यह हमने बताया था आपको कि जैसे हमें बटम बाला रखना है फ्रेंड्स जैसे यह पीज़िए पीछे वाला भाग है तो पीछे वाला भाग को मैं ऐसे ही रहने देंगे इसमें कुछ नहीं करना है देखिए करना है जिसमें आगे वाला भाग को इसे हम दो भाग में डिवाइड कर देंगे देखिए दो भाग में हमने कर दिया है जैसे कटिंग डिच में इसके बाद क्या करना है फ्रेंड्स जैसे यह पीछे वाला भाग है अगर सिलाई लगाना है तो पीछे वाला तो सबसे पहले अगर आपको गले और आर्म होल में जैसे बाजु नहीं लगाना सबस्क्राइब दूसरा कपड़ा लगाना जो पट्टी की तरह ओता है अच्छा लगता है देखने में सुंदर लगता है और गले में तो सबसे पहले वो लगा लेलिए आपको इसके बाद आपकर आगे वाला भाग को इसमें भी आगे बागवाला में भी लगाना चाहिए लगा लेना है और फिर देखे फ्रेंट्स जैसे ये पीछे आगे भाग कुआ में बीच में जो कटिंग किया है जैसे ही और इसके में दुखने में अछे लगता है जैसे रेडिमेड की तरह अच्छा लूप पहानने में भी ञच्डे इसलिए फिर इसमें भी आर्म होल में और गले में और पैल मर्म है जिसमें भी लगा लेना को डूसरочно का की कर फिर उसके बाद अच्छा लगता है फ्रेंट दिखने में भी यह बिल्कुली असान है फ्रेंट्स जैसे लगेगा कि रेडी मेड में हमने खरीद कर लाया है फ्रेंट्स और कम कपड़े में भी बन जाता है यह तरह यह बीडियो रमाप्ट्रफ अर्लाइक कीजिए और नहीं समझ में वैंशने बताएं और कपड़ा वाला शेखना चाहरा है कमेंट करें बताएं ठीट्वर्च चाहरा हैं करें दोनों मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में बाइट व्रेंट्स झाल झाल